हेलो दोस्तो बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का Lex Explore टीवी पर दोस्तो आप तो जानते ही हैं कि हम जहां एक और आपको खुबसूरत देशों की सेर कराते हैं तो वहीं उन देशों के बारे में जानकारी भी देते हैं लेकिन दोस्तो ऐसे बहुत से देश हैं जिनके बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए वो देश अक्सर सुर्ख्यों में रहते हैं बेशक आप उन देशों को घूमने ना जाब आ रहे हैं लेकिन देशों के बारे में जानना तो आपका अधिकार है और आपके इस अधिकार को पूरा करने के लिए लेक्स एक्सप्लोर आपके साथ है दोस्तो आज हम आपको जानकारी देंगे और खुबषूरे जगहों की सैर कराएंगे नौर्थ कोरिया की जी हाँ दोस्तो नौर्थ कोरिया जी हाँ नमस्कार दोस्तों लेक्स एक्सप्लोर टीवी पर एक बर फिर से आपका स्वागत है हमारे चैनल को सब्सक्राइब करेगा और वीडियो को लाइक एंड शेयर भी करेगा चलिए शिरवात करते हैं नौर्थ कोरिया की जानकारियों के साथ दोस्तों नौर्थ कोरिया यह आज की समय में किसी न किसी मुद्दे को लेकर हमेशा सुर्खियों में बना रहता है हम सबको तो यह मालूम है कि इस देश को तानाशाही ताकतो द्वारा चलाय जाता है मगर ऐसे कई सारी रोचक बाते हैं इस देश के बारे में जिनकी खबर शायद ही आपको मिलती हो इस देश में ऐसी ऐसी चीजे होती है जिनके बारे में सुनकर आप अपना सर पकड़ लेंगे इन सब अजीब औ गरीब चीजों की खबर उस देश से बहुत ही कम बाहर निकलती है दोस्तों उत्तर कोरिया को अधिकारिक तोर पर ड्रामकेटिक पीपिल्स रिपॉब्लिक ओफ कोरिया कहा जाता है जो पूर्वी एशिया का एक खुपसूरत देश है नौर्थ कोरिया की सबसे उची बिल्डिंग खंडहर जैसी है रोस्तों देश की राजधानी पेंगवाइंग में ये सबसे उची बिल्डिंग है लेकिन ये बिल्डिंग इतनी खंडहर हो चुकी है कि इसे कयामत का होटल भी कहा जाता है गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड के अनुसार 1989 फिट उची ये बिल्डिंग दुनिया के सबसे उची खाली इमारत है भले ही 2023 में हम जी रहे हूँ लेकिन नौर्थ कोरिया के लिए ये 111 है उत्तर कोरियाई कैलेंडर 15 अप्रेल 1912 से शिरू हुआ है और इस देश के संस्थापक कि मिल सुइंग के जनम की तारीक को दर्शाता है नौर्थ कोरिया ने अपने नागरिकों को साउथ कोरिया की सभी चीजों से दूर रहने की चेताबनी दिया दोस्तों जिसमें साउथ कोरिया का फैशन, फिल्म और संगीत भी शामी है इस आदेश को ना मानने वाले कम से कम साथ North Korea लोगों को मौत की सजा भी मिल चुकी है ज़रा सोच के देखिए आप North Korea में हैं तो आप South Korea के fashion को follow नहीं कर सकते नहीं उनकी फिल्मों को देख सकते हैं दोस्तो इसके अलावा नौर्थ कोरिया में किसी भी बाहरी देश के संगीत को सुनने की अनुमती भी नहीं है अगर आप ऐसा करते हैं तो आपको सजा हो सकती है लेकिन दोस्तो इतने कड़े नियमों के बाद भी ये देश बहुत खुशुरत है और बहुत जादा टेक्निकली स्ट्रॉंग भी दोस्तो ये है प्योंग्यांग मेट्रो प्योंग्यांग उत्तरकोरिया की राजधानी है और देश का सबसे बड़ा शेहर भी है जब आप इस शेहर में पहुचते हैं तो सबसे पहली चीज जो आपको अट्राक करेगी वो है यहां का मेट्रो ये विश्विस्तरिय मेट्रो परिवहन नेट्वोक की बहतरी लाइन्स को दर्शाता है ये सभी भूमिगत है यानि जमीन के अंदर भूमिगत ग्रिल नकेवल परिहन उदेशों के लिए डिजाइन की गई है बलकि ये एक परमाणू बंकर भी है जीहां दोस्तो यानि की बंका आश्रय है दोस्तो ये है चूजे चावर प्योंग्यांग में चूजे चावर स्ट्रीट के छीक सामने ये लंबा शानदार इसमारक है प्रभावशाली चावर एक ग्रैनाइट प्रतिक होती है जो की किम सुइंग द्वारा पेश की गई राजनेतिक विचारधाराओं का प्रतिनिधित्व करती है चावर पर आप अक्सर अन्य परिटको को इसमारक की प्रभावशाली शक्ति का आनन लेते हुए पाएंगे टावर के शीष तक आपको एक लिफ्ट ले जाएगी जहांसे आप प्योंग्यांग को सुविधा जनकिस्थान से देख सकते हैं राजधानी शेहर के खुबसूरत फोटोस शॉट्स यहां से ले सकते हैं उतरकोरिया के किसी भी आगुन्तु को इस प्रतिष्ठित प्रतीक का दौरा करना चाहिए दोस्तों ये है मंग्योगडे फन फियर ये सौंग्स हील के तड़ पर है शेहरवासियों के गुमने के लिए ये बहुत ही खुबसूरत और अराम दैग जगा है मेड हाउस में आप अराम से रोलर कोस्टर की सवारी कर सकते हैं और बहतरीन एक्स्पीरियंस ले सकते हैं और हाँ दोस्तों जब भी आप इस शेहर में हो तो बच्चों के इस महल में जाना मत भूलेगा यहाँ बच्चों और युवाओं द्वारा बनाई गई उनके द्वारा रची गई वो सारी चीजे हैं जिने देखना तो बनता है यहाँ आपको जिमनास्टेक, संगी, मार्शल आर्ट सब कुछ मिलेगा वो भी काफी ट्रेंड लोगों के द्वारा इसी के साथ दोस्तो यहाँ पर आपको कोरियोग्राफर्स भी मिलेंगे जो की आपको बहुत खुबसूरत और लुभामने प्रदर्शन का आनंद देने के लिए मौजूद होंगे आपको यहाँ का एक्सपीरेंस ज़रूर लेना चाहिए दोस्तो नौर्थ कोरिया को प्रकती ने बहुत कुछ दिया है यहाँ बहुत ही खुबसूरत नजारे आपको देखने को मिलेंगे यह है पैक्टू परवत और चांगबाई रेंज यहाँ आप उचे पैक्टू परवत का आनंद ले सकते हैं जो चांगबाई रेंज का सबसे उचा परवत है यह सक्रिये जुआला मुखी परवत 9,003 फिट की उचाई पर है दोस्तो इस विसमेकारी परवत की चोटी पर एक बड़ी सी जील है जिसका नाम है पैक्टू संची इस जील को कोरियाई लोग पहाड़ी जील भी कहते है जील का उत्तर कोरियाई लोगों के लिए बहुत ही पौराणिक महत है और अध्यात्मिक भी पैक्टू परवत से एक प्राक्तिक जड़ना भेता है जिसे बैक्डू स्पा कहा जाता है यहाँ जरूर आए यहाँ का एक्सपीरियस बहुत ही खास होगा दोस्तो यह है मियोयांग से मियोयांग से इन उत्तर कोरिया में गुमने के लिए एक डरावनी लेकिन बहुत ही अट्राक्टिव जगा है पहाड के चारो और हर तरफ रहस्यमई आकरतियां और अजीबो गरीब सुगंध महसूस होगे पहाड को एक परवत भूबी माना जाता है क्योंकि इसे राजा ताहुन का घर कहा जाता है जो सभी कोरियाई लोगों के पूरवज थे पहाड के रहस्यमई आकर्शन के अलावा यहाँ आप लंबी पैदल यात्रा भी कर सकते हैं इसलिए बताया ना मैंना आपको यह जोर्णी आपके लिए बहुत ही एडवेंचरस होने वाली है दोस्तों यहाँ पर कई रेस्टोरेंट्स भी आपको मिलेंगे जहाँ पर आपको कोरियाइन वेंजन पर उसे जाएंगे एक थंडा नूडल्स ट्रे जिसे लॉंग मायोन के नाम से जाना जाता है पर उसे जाने वाले लोकप्रिये वेंजनों में से ये एक है इस डिश में आपको चावल के नूडल्स के ऊपर चिकन के टुकडे एक उबला हुआ अंडा, खीरा, लाल मिट, सरसो और सिरका होता है अन्य वेंजनो में किमची भी शामिल है, सिजनिंग, टोफू, समुदरी भोजन और कई प्रकार के नॉन वेजिटेरियन फूड भी इसमें शुमार है आपको यहाँ पर वेजिटेरियन फूड भी मिलेगा इसी के साथ दोस्तो, स्वाद के साथ हम अपने इस वीडियो को यहीं खत्म कर रहे हैं आपको यह वीडियो इसकी जानकारियां कैसी लगी हमें जरूर बताइएगा दुबारा आपसे मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार